अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपका एक यूट्यूब चैनल है, तो आपको ज़रूरत होती है अपने काम को जल्दी जल्दी करने की। कौन से वाला काम? स्पेशली Video Editing. और ऐसा करने के पीछे कई सारी वजह हो सकती है। आपका एक क्रिकेट का चैनल हो सकता है, सभी लोग मैच खत्म होने के बाद वीडियो लगा रहे होंगे और आपको भी लगाना है, तो आप जल्दी कैसे एडिट करेंगे? अगर आपका खबर का चैनल है, न्यूज़ चैनल चलाते हैं आप, तो भी यही कहानी होती है। जहां कंपटीशन वहां काम को जल्दी करने की ज़रूरत होती है और ऐसा आप तब कर पाते हैं जब आपके पास एक बड़ी टीम हो। और अगर टीम न हो, आप एक वन मैन आर्मी हैं, तो आपको ज़रूरत होगी कि आप जो भी कर रहे हैं उसे थोड़ा फास्ट करें। तो एडिटिंग को premiere pro में अपनी एडिटिंग को पांच ऐसे तरीके जिनकी मदद से आप बहुत फास्ट कर सकते हैं। पहला तरीका जे एंड के। भाई ये जे एंड के क्या है? आप जब Video Editing करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो काम किया जाता है वो है कट्स लगाना और फालतू के पार्ट्स को निकालना। और इसे करने के लिए कभी हम कीबोर्ड की तरफ भागते हैं तो कभी माउस की तरफ। तो हम यूज़ करेंगे शॉर्टकट। शॉर्टकट भी कैसा, जिसमें दोनों हाथ इस्तेमाल न किए जाएं, मतलब कंट्रोल शिफ्ट की बजाय आप जे एंड के यूज़ कीजिए। इसके लिए आप प्रेफरेंसेज में चले जाएं और जे पर एज ए शॉर्टकट ये टास्क असाइन कर दें और के पर इसे। ऐसा करने से आप अपने वीडियो में कट्स और इन गैप्स को फिल करने का काम बड़ी तेज़ी से कर सकते हैं। दूसरा टास्क जो कि सबसे ज़्यादा परेशान करता है, आप किसी स्टोरी लाइन पर काम कर रहे हैं, आपके पास अचानक से ऐसी ज़रूरत आ जाती है कि बीच में कोई स्टोरी डालनी है। स्टोरी से मतलब आप वो कोई क्लिप हो सकती है, वो कोई फ़ोटो हो सकता है, टाइमलाइन को आगे पीछे करने की ज़रूरत हो जाती है, हिला के रख देती है एक छोटी सी क्लिप फ़ोटो पूरी टाइमलाइन को। तो इसे आप फिल कीजिए। यहाँ पर आप अपनी नई क्लिप को पेस्ट कर सकते हैं बिना डिस्टर्ब किए अपने टाइमलाइन को। शिफ्ट we, shift we क्या करेगा? याद रखने में भी ये शॉर्टकट आसान है। ये शिफ्ट करेगा टाइमलाइन को और वी से मतलब पेस्ट करेगा, यानी कि पहले से मौजूद कंटेंट को टाइमलाइन पर अपने आप जगह बनाते हुए पेस्ट करना। तीसरी ज़रूरत, आपने काफ़ी सारा Video Edit कर लिया, अचानक से याद आया कि भाई ऑडियो पर तो इफेक्ट लगे ही नहीं, डी नॉइस नहीं लगाई, बेस ट्रेबल को नहीं किया, या फिर यार ये क्या कलर करेक्शन तो हमने की ही नहीं। वैसे तो ऐसे कॉमन काम कट्स लगाने से भी पहले ऐसा किया जाना चाहिए, लेकिन अगर आप भूल जाते हैं या ज़रूरत ही आपको बाद में पड़ती है, आप किसी एक क्लिप पर कुछ इफेक्ट सेटिंग्स दे सकते हैं। उसके बाद इसे सिंपली कॉपी कर लीजिए। पेस्ट करते समय आप राइट क्लिक करते हुए पेस्ट एट्रीब्यूट इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और बस ओके पर क्लिक कर दीजिए और सारे के सारे इफेक्ट इन नई क्लिप पर अप्लाई हो जाएंगे। नई क्लिप सारी की सारी क्लिप्स पर एक साथ हो जाएंगे। या फिर आप चाहें तो यहाँ से जो जो इफेक्ट पेस्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लें। इसी का उल्टा एक फीचर है रिमूव एट्रीब्यूट्स। इसकी भी ज़रूरत आपको बहुत बार पड़ जाती है। जिस तरह से हमने कॉपी एट्रीब्यूट किया तो आप क्लिप को सिलेक्ट करें, राइट क्लिक करें एंड रिमूव एट्रीब्यूट। टाइमलाइन में आपका कंटेंट, आपकी क्लिप पहले जैसी हो गई।
कट्स लगाते समय हमें कई बार ब्लैंक स्पेस को फिल करने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा करने के लिए आप गैप पर क्लिक करें, एक वाइट सिलेक्शन जैसा कुछ हो जाएगा और अब सिंपली शिफ्ट डिलीट प्रेस करें, गैप फिल हो गया। शिफ्ट डिलीट भी क्यों करें भाई, अभी अभी तो हमने एक नया शॉर्टकट बनाया है जे। फिर से सुनिए, तो गैप को सिलेक्ट करें, सिलेक्ट होने के साथ ही जे प्रेस करें, आपका गैप खत्म। नेक्स्ट टिप, वर्टिकल सिलेक्शन। आप जानते ही होंगे कि आप अपने पूरे ट्रैक को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी हमें ज़रूरत होती है एक पर्टिकुलर जगह पर पूरे ट्रैक्स को सिलेक्ट करने की वर्टिकली। तो ऐसा करने के लिए आप कस्टमाइज कर लें इस शॉर्टकट को, इस फीचर को डी पर, जो कि मैंने कर रखा है, और डी प्रेस करते ही ये सारी क्लिप्स के साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहें। अभी अभी हमने जो शॉर्टकट बनाया जे, उसे प्रेस करते हुए आप इस गैप को फिल भी कर सकते हैं यहाँ से डिलीट करते हुए। शर्त यह है कि इस तरह से बने हुए शॉर्टकट डी से सिर्फ वही ट्रैक सेलेक्ट होंगे जो कि लॉक्ड नहीं होंगे, या यूं कहें इनेबल्ड होंगे। तो दोस्तों, इन पांच शॉर्टकट्स की मदद से आप अपने Video Editing को premiere pro में बहुत बहुत फास्ट कर सकते हैं। इसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि मैच खत्म होते ही इंडिया विन, इस टॉपिक पर मैं अपने तीन क्रिकेट चैनल पर 15-20 मिनट में ही वीडियो डाल पाता हूं तीनों पर। वीडियो तो आपने अपलोड कर दिया, अब ये ऑडियंस तक पहुंचेगा कैसे, एसईओ कैसे करनी है, कैसा थंबनेल बनाए, टाइटल कैसा दें, इसके लिए आप हमारे दूसरे चैनल YT Inside पर जरूर विजिट करें। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए वाई टी एडिटर्स को सब्सक्राइब करने के बारे में विचार कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।